Hello friends, welcome back to Rana designer. आज की इस वीडियो में हम डोरी लेस और पेस्टिंग की मदद से बहुत ही सुंदर प्लाजो पैंट का bottom design बनाकर आपको दिखाने वाले हैं। इसके लिए हमने डोरी के लिए यह पट्टी कटिंग की है इस तरह से। यह देखिए, इसको हमें डोरी बनाना है, इसके लिए हम डोरी इसको बना लेंगे इस तरह से। यह देखिए, और फिर हमें इसको पलटा लेना है। हमने इस डोरी को पलटा लिया है। इस डोरी की लंबाई कम से कम दो या तीन मीटर होनी चाहिए, जिससे आपकी यह डिज़ाइन बनाने में डोरी कम ना पड़े। और इसके बाद हमने यह पेस्टिंग लिया है। इसी तरह से दो पेस्टिंग आपको कटिंग कर रही इतनी चौड़ी। यह पेस्टिंग हमारी ढाई ढाई इंच की है। हमारे पैंट का यह फ्रंट और बैक पल्ला है, इसको हम जॉइंट करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको जॉइंट कर लेते हैं। तो यह देखिए, हमने इसको जॉइंट कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ नीचे पर इसकी पेस्टिंग लगाएंगे, पेस्टिंग को चिपकाएंगे यहाँ पर। तो इसके लिए हम प्रेस की मदद से इस पेस्टिंग को चिपका लेते हैं। तो यह देखिए फ्रेंड्स, हमने पेस्टिंग को चिपका लिया है और हमने प्रेस से इसको हल्का आधा इंच अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है। आपको भी इस तरह से फोल्ड कर लेना है ताकि इसकी फिनिशिंग और अच्छी आए। इसके बाद जो हमने डोरी बनाई थी, पलटाई थी, इसकी लंबाई हमारी रहेगी साढ़े तीन इंच। तो साढ़े तीन इंच पर हम इस पर निशान लगाकर इसको कटिंग कर लेते हैं। इसी तरह इसी साइज़ की आपको सभी डोरियाँ कटिंग कर लेनी है इसी तरह से। तो हम सभी डोरियों को कटिंग कर लेते हैं। तो यह देखिए, हमने सभी डोरियाँ कटिंग कर ली है। अब हम इसको और लुक देने के लिए, इस डिज़ाइन को और सुंदर बनाने के लिए हम readymade dori, डिज़ाइनर डोरी का इस्तेमाल करेंगे। तो इसके लिए हमने यह लिया है। यह देखिए, यह जो आपने डोरी कटिंग की है उससे आधा इंच छोटा करना है, यानी कि वह आपने साढ़े तीन इंच किया था तो यह तीन इंच कटिंग करना है। और इसी साइज़ की सारी डोरी कटिंग कर लेनी है इस तरह से। तो हमने सारी इसी साइज़ की कटिंग कर रहे हैं। या देखिए, तो हमने readymade dori को इससे आधा इंच कम किया था। अब इससे आधा इंच एक्स्ट्रा, आधा इंच लंबा डोरी कटिंग करेंगे इस पर, ताकि यह एक ऊपर एक नीचे आ जाए। तो इसके लिए आधा इंच एक्स्ट्रा करेंगे इस तरह से। तो इसको कटिंग कर लेना और इसको आपको अलग रखना इससे।
ये हमारा readymade dori जो हमने सबसे छोटा कटिंग किया था। इसके बाद हमारी यह डोरी जो हमने बनाई थी, इसके बाद इससे बड़ा वाला डोरी। तो इन तीनों को हमें इस तरह से पलट लेना है, इस तीनों को इस तरह से आपको लुक देना है। इसके बाद इसके ऊपर मशीन से सिलाई मार लेनी है, हमें इसको पक्का कर लेना है। तो हम इसको पक्का कर लेते हैं इस तरह से। तो यह देखिए हमने इसको पक्का कर लिया और इसका लुक यह देखें कितना अच्छा लग रहा है देखने में। इसी तरह से आपको सभी डिज़ाइनर डोरी बना लेनी है, सभी को इसी तरह से बना लेना है आपको। तो हम सभी इसी तरह से बना लेते हैं। अगर आपको इस वीडियो में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करके ज़रूर बताएँ और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और बेल आइकन को दबाना ऑन करना ना भूलें ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन आए इस वीडियो की। हमने सभी डोरियों का यह डिज़ाइन बना लिया, यह देखिए इस तरह से, और यह कितना अच्छा लग रहा है दिख-, दिखने में। अब इन डोरी को हम प्लाजो के बॉटम पर लगाएंगे, प्लाजो के नीचे पर लगाएंगे इस तरह से। यह देखिए इस तरह से लगाना हमें इसके नीचे यहाँ से, तो इस तरह से हम लगाएंगे। इसी तरह से हमें एक एक करके सारी डिज़ाइनर डोरियों को लगा लेना हम हमें। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल Rana designer को सब्सक्राइब करें। यह देखिए हमारी सारी डिज़ाइंस जो हमने बनाई है यह बॉटम में हमें लगा दिया है। यह देखने में कितना अच्छा लग रहा है, कितना सुंदर लग रहा है। तो इसको और अच्छा लुक देने के लिए हम इस पर एक लेस लगाएंगे जिससे इसका टचअप और अच्छा बन जाएगा और अच्छा दिखेगा। तो उसके लिए हम यहाँ नीचे कटिंग करेंगे, इस तरह से कटिंग कर देंगे बीच में। अब इसके बाद हम इसको हल्का अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और दूसरे की तरफ से भी अंदर की तरफ फोल्ड कर लेंगे और फिर इसके नीचे से हम लेस लगाएंगे ताकि इसकी लुकिंग और अच्छी लगे, इसकी टचअप और देखने में और अच्छा लगे और इसका डिज़ाइन निखर कर आए। तो अब इसके नीचे से इसको सिलाई कर लेते हैं इस तरह से। यह देखिए, यह देखिए डिज़ाइन बनकर तैयार है और यह डिज़ाइन कितना अच्छा लग रहा है देखने में। कितना अब हम दूसरे कट पीस को कट को हम इसके साथ जॉइन कर लेंगे। हम इस लेस पर इस तरह से लगाएंगे, तो इसी तरह से लगा लेते हैं हम। अब इसको साइडों से इसका लेस कटिंग करके निकाल देंगे फालतू का। तो चलिए हम इसका फालतू का कटिंग करके निकाल देते हैं इस तरह से।
और इस डिज़ाइन को और अच्छा बनाने के लिए और फिनिशिंग देने के लिए, ताकि आपका यह डोरी जो डिज़ाइन हमारा इसके बॉटम पे नीचे लगा है आपके पैरों में चुभे ना, ताकि आपको इसे कोई दिक्कत ना हो। तो इसके लिए हम एक पट्टी तैयार करेंगे इसके नीचे लगाने के लिए। तो वो पट्टी तैयार कर लेते हैं हम अपने ढाई इंच का। यह देखिए, यह वो पट्टी है जिसको हम तैयार कर रहे हैं। इसको आपको दोनों तरफ से सिलाई कर लेनी है, पक्का कर लेना है इसको। तो इसको हम पक्का कर लेते हैं। इस पर हमने पेस्टिंग लगाई है और इसको प्रेस से अच्छे से चिपका दिया है। इसको हम इस बॉटम प्लाजो पैंट के नीचे से पीछे की तरफ से लगाएंगे। तो इसको यहाँ इस तरह से रख लेना है इसके नीचे डिज़ाइन के, और इस तरह से आपको सिलाई करनी है। इसको आराम आराम से सिलाई कर लेंगे ताकि यह नीचे से अंदर बाहर ना हो, ताकि इसकी फिनिशिंग और अच्छी लगे देखने में। तो इसको हम सिलाई कर लेते हैं इस तरह से। इसका फालतू कपड़ा यहाँ साइडों से निकाल देंगे और नीचे से इसकी तुरपाई कर देंगे। यह देखिए, यहाँ से हम इसकी तुरपाई कर देंगे और यह डिज़ाइन देखने में कितना अच्छा लग रहा है और यह आपके पैरों में चुभेगा भी नहीं। I hope आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो। अगर हाँ तो लाइक करके ज़रूर बताएं।